हेलो गाइस, मैं अविनाश और आज मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sketchup Hindi पे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, एक मैंने कुछ ऑटोकैड से कुछ चीज़ें लाइन ड्रॉ कर रखी हैं एंड दूसरी साइड मैंने एक जाली का पैटर्न लगा रखा है। ठीक है, तो क्या आप चाहते हैं कि इस तरीके का जाली का पैटर्न बना सकें ईजिली Sketchup में, या फिर ऐसे इस तरीके के कर्व में, या बिल्कुल इस तरीके की डिज़ाइंस, या ऐसा कुछ, ठीक है, इस तरीके की चीज़ें। तो आज हम देखेंगे कि ऐसी चीज़ें हम बना कैसे सकते हैं ईजिली। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं जल्दी से अपने इस वीडियो को। मैंने सबसे पहले क्या किया है कि ऑटोकैड से 4x8 का एक डिज़ाइन इस तरीके से बनाया है। 4x8 का ही क्यों? क्योंकि जो मैक्सिमम बोर्ड्स वगैरह हमारे मिलती हैं वो 4x8 के साइज़ के होते हैं ईजिली। ठीक है, उसी तरीके से इसीलिए मैंने इस साइज़ का लिया है। इस पे कुछ लाइन ड्रॉ कर रखी है और देख रहे हैं आप दूसरी साइड में कुछ डॉट्स ड्रॉ कर रखे हैं। ये मैंने क्यों किया है ये मैं अभी आपको बताता हूँ। तो इस तरीके के डिज़ाइंस बनाने के लिए आपको voronoi कर्व के नाम से एक प्लगइन है जो आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी। ये देखिए, ये इसका पूरा नाम है voronoi conic curve. ठीक है, अगर मैं नाम गलत ले रहा हूँ तो माफ़ करना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले एक मैं ये लेके आया हूँ। मैंने क्या किया है, इसे नॉर्मल ऑटोकैड में डिवाइड्स की मदद से जो डॉट्स बनते हैं उन्हें इस तरीके से रखा है यहाँ पे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले मैं इसे कॉपी करके अलग लेकर ले लेता हूँ और इसे एक्सप्लोड कर लेते हैं। ये जो प्लगइन है ये फ्री है, तो इससे होगा क्या, तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक सरफेस जनरेट कर लेंगे इसका पूरे का, फिर उसके बाद इस पर हम काम करते हैं। तो ये देखिए, ये तो हो गया, लेकिन इन डॉट्स का सरफेस कैसे जनरेट करेंगे तो वो भी हम देखेंगे। तो इसे मैंने इस तरीके से जनरेट क्यों किया, देखिए जैसे ही आप इस तरीके के डिवाइड्स करेंगे ना, और उसके बाद आप देखेंगे इसमें जो थर्ड ऑप्शन है कॉनिक कर्व इन फेस पे, और इसके अंदर सिर्फ आपको क्लिक करना है, सिर्फ क्लिक करना है और ये इजीली एक शेप बन के आ जाएगा। ठीक है, और इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद आप इन सब को एक्सप्लोड कर दीजिए। नॉर्मल सब ग्रुप में बन के आएगा तो सबको आप एक्सप्लोड कर दीजिए। हम एक्सप्लोड कर दिया और इजीली अगर आपको यहाँ बीच में से होलो गायब करने हैं तो आप इस तरीके से होलो कर दीजिए और ये लाइंस अपनी हटा लीजिए।
तो ये देखिए ये शेप बिल्कुल बिल्कुल आराम से बनकर तैयार हो गया है, ठीक है। आप इसे सेलेक्ट करके मेक ग्रुप एंड हम सॉफ्ट कर लेंगे थोड़ा सा इसे, इसकी वजह से ये भी सही हो गया, ठीक है। तो अब ये इजी हो गया। आपको इसके बीच में ग्लासेस फंसानी है तो आप उस तरीके से भी चीज़ें कर सकते हैं। चलिए इसे सेलेक्ट किया और ये देखिए ये इजीली हो गया, ठीक है। आपको जो कलर करना है फिर आप कर सकते हैं, जो भी आपको एडिट करनी है आपके मुताबिक, ठीक है। तो अब इन डॉट्स का क्या करें, इस तरीके डिवाइड्स के तो आपको पता है कि आप जितना छोटा डिवाइड करेंगे वो अपने हिसाब से होगा, आप जितना बड़ा करेंगे आप अपने हिसाब से वो होगा, ठीक है। इनका डॉट्स का क्या करें हम, तो डॉट्स के लिए आप देखेंगे पहला जो ऑप्शन है ट्रायंगुलर पॉइंट्स के लेके, और इसे देखिए तो जैसे ही आप इसे सिलेक्ट करते हैं ना, ये सारे जॉइंट्स को मिलाकर एक सरफेस क्रिएट कर देता है। ये मैंने डॉट्स को अलग कर लिया कॉपी करके, ठीक है। शेप बन जाती है, सरफेस बन जाती है। आप फिर से इसे क्या कीजिए कि अंदर क्लिक कीजिए इस तरीके से, और ईजिली ये बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, बस इसे मूव कर लीजिए यहाँ से और सबको सिलेक्ट करके एक्सप्लोर कर लीजिए सिंपल। और जैसे कि मैंने बताया लाइंस को आप हटा दीजिए यहाँ से, या फिर देखिए जब इस तरीके की चीज़ें होती है तो अभी क्या कर सकते हैं हम कि जैसे ही मैंने देखिए इसे, जैसे अब ये है जितने भी राउंड्स वाला हिस्सा है इसे डिलीट करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसे डबल क्लिक किया मैंने और देखिए सिर्फ राउंड वाले के सरफेस छोड़कर बाकी सबको सिलेक्ट है। तो फिर मैं राइट क्लिक करूंगा, सिलेक्ट, और यहाँ पे है इन्वर्ट सिलेक्शन। जैसे ही हम इन्वर्ट सिलेक्शन किया, जो कुछ बचा हुआ था वो सिलेक्ट हो गया और सीधे उसे मैं सिलेक्ट करके डिलीट कर दूंगा डीसिलेक्ट होते ही, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा कि कहाँ कौन सी चीज़ यूज़ करें हम, ताकि उसमें आपको हेल्प मिल सके। और ईजिली फिर आप इसकी थिकनेस दे दीजिए अपनी और जैसे मर्जी यूज़ कीजिए। इसी में हम क्या कर सकते थे कि जैसे मैं फिर से एक कॉपी करता हूँ यहाँ पे और इसे यहाँ पे रख लेता हूँ। इस बार हम क्या करते हैं, हम इसे नहीं रखते, ठीक है। तो आप क्या कर सकते थे, हमने एक पहले प्लगइन देखा था ऑफसेट के नाम से, ठीक है, स्मार्ट ऑफसेट के नाम से, जो ये था TIG smart offset, ठीक है। इसे क्या कर सकते थे, सिलेक्ट करो सबको और सिलेक्शन में जाके डी सेलेक्ट करो एजेस को, और उसके बाद ऑफसेट सेलेक्ट करो और माइनस 1 करो, ओके करो, और ये देखो ये उल्टा वो हो गया है अंदर की ओर। जैसे ही इसमें वो होगा तो आप फिर उसके बाद क्या कर सकते हैं, इन्हें इस तरीके से जो बीच की लाइनें थी उन्हें हटा दिया मैंने, और उसके बाद फिर आप उसी तरीके से सबको सिलेक्ट किया, राइट क्लिक करके सिलेक्शन में जाके इन्वर्ट सिलेक्शन एंड डिलीट, ठीक है। और इस तरीके से ये आपके दूसरे तरीके से आप इसे बना सकते थे, ठीक है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने छोटे छोटे कुछ प्लगइन, कई प्लगइन्स बताए थे, जैसे हमारा स्मार्ट ऑफसेट हो गया, और ये जो भी दिख रहे हैं ना 4-5, ये सबके मैंने आपको यहाँ पे बनाए हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं वीडियो। अब इसमें ये बीच वाला क्या है, दो चीजें तो मैंने बता दी आपको, फर्स्ट एंड लास्ट। अब बीच वाला क्या है, तो उसके लिए क्या है कि देखिए जैसे उसके लिए भी आपको ये पॉइंट्स चाहिए, लेकिन जैसे ही मैं इन्हें पॉइंट्स लेता हूँ ना तो यहाँ पे कुछ होता नहीं है, मतलब कुछ भी क्रिएट नहीं हो पाता। तो पता नहीं क्यों ऑटोकैड से लाए हुए जो ये डॉट्स हैं वो यहाँ पे वर्क नहीं कर रहे। तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ कि एक और यहाँ पे रेक्टेंगल बनाता हूँ छोटा सा, और इसके ऊपर हम डॉट्स डालेंगे। JHS power tool में एक डॉट्स के लिए स्पेशल प्लगइन है, ठीक है। तो उसकी मदद से मैं यहाँ पे कुछ मल्टीपल डॉट्स डालूंगा, ठीक है। आप बस क्लिक करना है और यहाँ डॉट क्रिएट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो ये डॉट्स क्रिएट हो गए। तो अब मैं क्या करूँगा, सरफेस को डिलीट कर दिया और इन्हें सेलेक्ट कर लूँगा जिन्हें मैंने अभी बनाया, और उसके बाद चलिए इसे हटा देते हैं, इसका काम इतना ही था। अब मैं जैसे ही बीच वाले को कन्वर्ट करूँगा, ठीक है, तो ये देखिए ये क्रिएट कर दिया इसने, लेकिन अंतर क्या है, इसने भी सरफेस क्रिएट किया और इसने भी सरफेस क्रिएट किया, लेकिन अंतर क्या है कि इसने सारे पॉइंट्स को ऐड किया, लेकिन इसने क्या किया, सारे पॉइंट्स को ऑफसेट किया, एक तरीके से सारे पॉइंट्स से दूर दूर जाके किया, ठीक है। I hope कि समझ गए आप। तो इन सबको आप फिर से राइट क्लिक करिए, एक्सप्लोड कीजिए, एंड उसके बाद आप फिर से इसके अंदर इस तरीके से अपने ऑफसेट लीजिए और ये आपका डिज़ाइन बन जाएगा। अगर आपको लगता है कि थोड़ा कर्व कम है मेरे साइज से, अब जैसे देखिए मान लीजिए कि मुझे 4x8 का चाहिए था और ये 4x8 से छोटा है, ठीक है, इसे यहाँ से लेते हैं, ये देखिए कहीं से ज़्यादा है कहीं से कम है, इस तरीके का कुछ बन रहा है, कहीं से ज़्यादा कहीं से कम। तो आप क्या कर सकते हैं, और डॉट्स डाल दीजिए, यहाँ से बाहर डॉट्स डाल दीजिए बैक जाके, एंड उसके बाद आप कट कर लीजिए, वो हो जाएगा, ठीक है। या फिर आप कम डालिए एंड बाहर की साइड में ऑफसेट रख लीजिए अपना बफर के लिए जो जगह हम जिस तरीके से बनाते हैं वो, ठीक है। तो इसे मैंने सेलेक्ट किया, एक्सप्लोड किया एंड फिर वही चीज़, सारी चीज़ें सेलेक्ट है तो मैं इसे, ठीक है। तो अब फिर हम क्या करेंगे, इन चीज़ों को हटाएंगे, डॉट्स को भी हटाना पड़ेगा हमें, ठीक है। जो जगह है इस तरीके से गायब हो जाती है उन्हें आपको सही कर लेना है। इसमें देखिए कुछ प्रॉब्लम है तो कुछ भी, तो इन्हें आपको फिक्स करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे ये देखिए यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है शायद, और ये इस डॉट की वजह से शायद जुड़ नहीं रहा सही से, ठीक है। ये देखिए हो गया सॉल्व। तो इन चीज़ों को आपको थोड़ा देखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको आड़ा टेढ़ा ही बनाना है तो आप वो भी बना सकते हैं, जैसे कि ये बना हुआ है। अगले एक वीडियो में ना मैं एक और बताऊंगा जो इसी तरीके से वर्क करता है, लेकिन उसमें ना आपको झंझट नहीं होगा इस तरीके के कुछ भी डॉट्स बनाने की या कुछ भी ऐसा करने की जिसमें आपको ज़्यादा टाइम लगे। उसे आप सीधे यहाँ लाइए और उसके बाद ईजिली आप उसे सीधा एक्सप्लोड कीजिए एंड इसे पुश पुल करके आप ईजिली उठा सकते हैं, ठीक है। I hope कि ये चीज़ समझ गए होंगे। अब बात रही कि मान लीजिए कि आपको ये चीज़ तो पसंद आई, लेकिन आर्च जो है कहीं ज़्यादा है, कहीं इतना बड़ा बड़ा गैप है, कहीं कम ज़्यादा है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसके सारे डॉट्स हटा दिए मैंने यहाँ से, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसके अंदर आके इसे सेलेक्ट कीजिए। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे इसे आपको अल्ट प्रेस करना है, ठीक है। जैसे ही आप इसे सेलेक्ट करेंगे इसके अंदर आए और जैसे ही इसे सेलेक्ट करते हैं आपको टैब प्रेस करना है। If you use अगर आप यूज कर रहे हैं विंडो में, ठीक है, तो टैब बटन जैसे ही आप प्रेस कीजिएगा तो ये एक नया खुल के आएगा। तो इसमें क्या है कि जैसे अभी ऑफसेट वगैरह जो हम ले रहे थे वो अपने आप रैंडमली आ रहा था, तो यहाँ से आप उन्हें चीज़ों को थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है कि अगर ये यहाँ पे आपने नंबर्स कुछ काफ़ी ज़्यादा या काफ़ी कम कर दिया जो इसके सपोर्ट में नहीं रहा और ये इसे पता भी नहीं चलेगा, तो आपको थोड़ा चेक करना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा कम ज़्यादा करके। तो उसकी वजह से क्या होता है कि फाइल क्रैश हो जाएगा और बंद हो जाएगा। तो वो भी हम एक चीज़ देखेंगे। तो सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, फाइल को सेव कर देता हूँ क्योंकि मैंने अभी तक सेव नहीं किया इसे। तो ये देखिए मैंने सेव कर लिया इसे, ठीक है। अभी हम क्या कर रहे थे कि इसके अंदर जाएंगे और इसे सेलेक्ट करके उसके बाद टैब प्रेस करेंगे। जैसे ही टैब प्रेस किया, मैं इसे थोड़ा कम कर देता हूँ। तो अभी इसे हम कर देते हैं 5, इसे हम कर देते हैं 5 और ओके करते हैं, ठीक है। तो अभी देखिए जो ये एजेस है ना, उस एजेस में और इनके पुराने एजेस में शार्पनेस जो है वो काफ़ी कम ज़्यादा हो गई है, ठीक है। तो अभी हम इसे फिर से टैब की मदद से चेंज करेंगे। तो ये देखिए 25 ही रखते हैं हम, तो इस बार देखिए अलग अलग आ रहे हैं, ठीक है। फिर से हम टैब डालने लगे और यहाँ पे 25 को हम करते हैं 35, नंबर ऑफ पॉइंट्स को कर देते हैं 5, ओके करते हैं। तो ये देखिए नंबर ऑफ जितने भी कम करेंगे पॉइंट्स को उतनी ज़्यादा इसमें ये दिक्कत आएगी। तो इसे इस बार हम टर्न करते हैं 10 की जगह 20, ओके करते हैं और ये देखिए, ठीक है। फिर से हम टैब प्रेस करेंगे, इस 35 को हम इस बार कर देंगे 5, 3 करते हैं, ओके। और इस बार देखिए तो जो ये ऑफसेट है, तो सबसे पहले क्या है, ऑफसेट हो रहा है और वो ऑफसेट mm में हो रहा है। देखिए इस 3 mm वाला जो यहाँ था, 35 mm वाला में कितना डिस्टेंस है, ठीक है। और दूसरा नंबर ऑफ पॉइंट्स आप देख रहे हैं, ठीक है। वेट को हम इस बार हम बढ़ा रहे हैं, ठीक है। इसे हम 5 कर रहे हैं, ओके करते हैं और ये देखिए, ठीक है। तो अभी जो है, अभी ऑफसेट वाला जो हिस्सा है वो ज़्यादा ही कम हुआ पड़ा है, तो इसे हम चेंज करते हैं। ऑफसेट को 3 mm की जगह हम 10 mm 20 mm कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से इजीली। तो अभी जो हमने फोटो देखी थी यहाँ पे, देखिए आप इजीली इस तरीके की चीज़ें बना पा रहे हैं यहाँ पे, या फिर आप देखेंगे इस बिल्डिंग के अंदर जो चीज़ें थी वो कुछ इसी तरीके की है, है ना। तो आप इजीली इस तरीके से इसे एडिट कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ चेंजेस ना करें, मेरी राय यही रहेगी। तो जैसे कि मैं चेंजेस करता हूँ इसे, 25 को कर देते हैं हम 50। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये क्रैश हो जाए, तो इफ़ नहीं हुआ ये तो कोई बात नहीं, अच्छी बात है, नहीं क्रैश हुआ तो ठीक है। आप समझ गए कि आपको किस तरीके की चीज़ें करनी है। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ ना, विड्थ को 5 करते हैं, ओके, ठीक है। तो इस तरीके का शेप बना लेते हैं हम, और जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, ये हमारा बन गया। सबको सिलेक्ट किया, राइट क्लिक एंड एक्सप्लोड, ठीक है। तो मैं इसमें बफर नहीं ले रहा हूँ, ठीक है, जो और पुश पुल की मदद से इसे हम उठा लेते हैं, ठीक है। अंदर की चीज़ों को थोड़ा सा हम सॉफ्ट चलिए बाद में कर लेंगे अभी हम। तो अभी क्या है कि ये तो हमारा बन गया, इसे मैं थोड़ा सा ऐसे रोटेट कर लेता हूँ, क्योंकि उस तरीके से बॉक्स में बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, थोड़ा सा मतलब कि हमें क्या चाहिए, अलग एक प्लगइन चाहिए जो उसे उस तरीके से कन्वर्ट कर सके। तो उसके लिए क्या है, प्लगइन शेप बेंडर, ठीक है। तो शेप बेंडर है, हम क्या कर रहे हैं कि एक इसी की लेंथ का, अगर मैं इसकी लेंथ नापूं 8 फुट की है, तो 2 बाई 2 का अगर हम लेके चलें तो चारों साइड बन जाएगी, ठीक है। तो एक स्क्वायर हम बना रहे हैं यहाँ पे 2 फुट कॉमा 2 फुट एंटर, ठीक है। तो अब हम कोशिश करेंगे कि ये जो शेप है वो यहाँ पे आए। तो सबसे पहले इसे हम खड़ा कर लेते हैं, नहीं तो फिर ये गलत हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। तो मैंने इसे सिलेक्ट किया, अब ये स्ट्रेट लाइन पूछ रहा है और उसके बाद अब ये कर्व लाइन के लिए कह रहा है, ठीक है। तो ये कर्व लाइन नहीं सिलेक्ट हो रही है, तो इसे आप डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ कि इनके एजेस को अच्छा एक्सप्लोड कर देते हैं। मैं एजेस पे ना थोड़ा सा राउंड आर्च क्रिएट कर रहा हूँ ताकि ये हो सके। मैं कोशिश कर रहा हूँ अभी कि हो जाए।
स्ट्रेट लाइन, उसके बाद ये कर्व लाइन, नहीं ये कर्व लाइन नहीं हो रही क्रिएट, उसकी जगह हम दूसरी वाली यूज करते हैं आर्च की मदद से, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि 2 बाई 2 का एक स्क्वायर बना लेते हैं, 2 फुट कॉमा 2 फुट एंटर, ठीक है। तो इसमें मैं क्या करूँगा, बस एक चीज कि सबसे पहले तो एक आर्च बना लेंगे हम कॉर्नर्स पे, ताकि ये स्मूथली राउंड हो सके, नहीं तो कॉर्नर्स पे दिक्कत आएगी, ठीक है। इसमें हमें एक चीज और करना ये होगा, मैं इसे थोड़ा सा आगे पीछे कर दे रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो फिर क्या होगा कि ये होगा नहीं, अगर ये चारों साइड से क्लोज रहेगा तो ये बन नहीं पाएगा, ठीक है। तो मैं इसे इस तरीके से बढ़ा रहा हूँ, 1 इंच थिक है हमारा, तो उसके हिसाब से मैं इसे जगह रख ले रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए ये गैप है थोड़ा सा दोनों के बीच में, तो अब हम इसे करेंगे। सेलेक्ट किया मैंने मॉडल को। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और मैं बताना चाहूँगा अगली वीडियो में मैं यही बताऊँगा इसी चीज़ को दोबारा, लेकिन उस केस में आपको इसकी ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। सिर्फ एक एक्सटेंशन की ज़रूरत होगी और दूसरा जो हमारा पुश पुल यूज़ होता है वो, ठीक है। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट में अपनी राय जरूर दें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।